हिंदू ईकोसिस्टम से पेट में दर्द होना ये बताता है कि इस इकोसिस्टम की कितनी ज़रूरत है। मुझे पता है लोगों के पेट में मरोड़े उठ रही हैं। क्या रिंकू होगा तो मानवाधिकार नहीं है, रेहान होगा तो मानवाधिकार बन जाएगा। तो मैं मैं ये पूछना चाहता क्योंकि रेहान के लिए तो हमारी सरकारें भागती है ना, वो अखलाक के घर तक गए ना।
यही सवाल तो आपसे है कि रेहान के लिए आप क्यों नहीं इकट्ठा करते? यही
हाँ, एक के लिए करता हूँ।
हमारे साथ आज हैं दिल्ली बीजेपी के नेता कपिल मिश्रा। इनसे बात करेंगे दिल्ली दंगों के बारे में। सीधा सवाल पे ही आती हूँ। तेईस फरवरी को आपने डीसीपी के सामने एक बयान दिया था, बहुत चर्चा हुई उस बयान की और मैं शब्दशः आपको कोट कर रही हूँ। ट्रंप के जाने तक आप जाफ़राबाद और चांदबाग खाली करा लीजिए, ऐसे आपसे विनती है, उसके बाद हम किसी की नहीं सुनेंगे। आपसे जानना चाहती हूँ क्यों आपके बयान को उत्तेजित करने वाला बयान ना माना जाए?
नहीं, सबसे पहले तो थोड़ी टाइमलाइन ठीक करते हैं। जो आपने बोला कि मेरे बयान के बाद दंगे हुए, ये ही सबसे पहला झूठ है, ये सबसे पहला प्रोपेगेंडा है जो मेरे खिलाफ चलाया जा रहा है। दिल्ली में दंगे तो दिसंबर 2019 में शुरू हो गए थे, जब जामिया मिलिया इस्लामिया में बसें जलाई गई थी। बीबीसी ने कवर किया है उसको, आपके आपके चैनल में भी देखा है मैंने वो जलती हुई बसें। फिर वो दिसंबर में ही सीमापुरी में आईपीएस ऑफिसर को मारा गया, वो भी आपने भी कवर किया है, ऐसा नहीं कि वो आपके जानकारी में नहीं है, पूरे दुनिया ने देखा है। सीलमपुर में स्कूल की बस जला दी गई दिसंबर 2019 में। ये सब बातें तीन महीने पहले की हैं, जिसके आप मेरे ऊपर बता रहे हैं कि मेरे भाषण के बाद दंगा हुआ, ये सब हो रहा था।
लेकिन जब अमित शाह पार्लियामेंट में बयान देते हैं तो उनका ये कहना था कि हमने 36 घंटे में कंट्रोल कर लिया। वो भी इसी टाइमलाइन को मानते हैं जिस टाइमलाइन के बारे में मैंने आपको जिक्र करके बताया।
अमित शाह जी ने जब जवाब दिया है तो 23 फरवरी से 25 फरवरी वाले के कॉन्टेक्स्ट में जो सवाल पूछा गया उसका जवाब दिया।
मैं भी उसी कॉन्टेक्स्ट का सवाल पूछ रही थी।
तो लेकिन आप ये मत बोलिए कि दंगा ही तभी शुरू हुआ, दंगे चल रहे थे, दिसंबर के दंगे कंट्रोल किए गए, उसके बाद इन लोगों ने अपना रणनीति बदला जो कि सीएए विरोध के नाम पे देश में हिंसा फैला रहे थे। उन्होंने बोला कि ट्रंप आएंगे तो ट्रंप के सामने हम कुछ बड़ा करेंगे, पूरी दुनिया में दिखाएंगे करके। बोलने के बाद ये सब की सामने से की गई है। मैंने तो डीसीपी के साथ में खड़े होकर बयान दिया। तो मैं ये चाहता था, मैं वहाँ पे रहता हूँ, वहाँ का नागरिक हूँ, उसी जगह पैदा हुआ हूँ, पला बड़ा हूँ, मेरे लोग हैं, मेरे घर के लोग हैं जो अपने दफ्तर, स्कूल, अस्पताल नहीं जा पा रहे थे।
किस नाते दिया था आपने ये अल्टीमेटम? तो आपको लगता है आपने कुछ भी ऐसा नहीं कहा जिसके लिए कोई कार्रवाई आप पे की जाए? लेकिन क्या बहुत सारी याचिकाएं लगी हैं, आपसे कभी पुलिस ने पूछताछ की? कब की?
हाँ बिल्कुल, मेरी बहुत बहुत थॉरो इन्वेस्टिगेशन हुई है मेरे लोकेशन के बारे में, मेरे मोबाइल के बारे में, मेरे किन लोगों से बातें हुई हैं, मैं कहाँ कहाँ पे गया हूँ, पूरी डिटेल जानकारी पुलिस ने ली है। जिन लोगों ने केस की है उनके बारे में भी जानकारी ली है और पुलिस ने ऑन एफिडेविट ये बात बताई है कोर्ट को कि कई लोग तो खुद ही जो दंगे में शामिल थे वो ध्यान भटकाने के लिए आ, मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाने की कोशिश कर रहे थे। अब आप सोचिए, क्या तो कोई न्यूट्रल व्यक्ति ने मेरे ऊपर उंगली उठाई क्या?
तो आप भी तो फॉर सीएए प्रोटेस्ट के हिस्से में ही वहां पे गए थे, तो एंटी और फॉर तो साफ दिख रहा है। जिस बयान के आधार पर दो लोगों पे उमर खालिद और शरजील इमाम इमाम पे कार्रवाई हो रही है, तो एक बयान तो आपका भी वैसा है।
क्या है मेरा बयान? मेरे बयान के बाद दंगा नहीं हुआ। दंगा तेईस फरवरी को 11 बजे शुरू हुआ। आप पुलिस रिकॉर्ड को चेक कीजिए, आप मीडिया रिकॉर्ड को चेक कीजिए, या फिर आप तथ्य मुझे दिखाइए कि आप ये बोल रहे हैं कि
एक आठ फरवरी का भी आपका एक बयान है जिस पे आपने ट्वीट आठ जी आठ फरवरी को दिल्ली की सड़कों पर हिंदुस्तान पाकिस्तान का मुकाबला होगा, ये किस तरह का बयान है?
आठ फरवरी चुनाव से पहले का है। नहीं देखिए, क्योंकि उस वक्त जो शाहीन बाग का माहौल था और जिस प्रकार दिल्ली की चुनी हुई सरकार ने बोला कि हम शाहीन बाग के साथ खड़े हैं, और शाहीन बाग सीधा सीधा वो आईएसआई का एजेंडा इस देश में फूट डालो राज करो, संसद से पास हुए कानूनों को झूठ बताओ, उनके खिलाफ मुसलमानों के अंदर एक असंतोष फैलाओ कि आपकी नागरिकता जाने वाली है, आपको डिटेंशन कैंप में डाला जाने वाला है, और इस बेस पे राजनीति करो, इस बेस पे वोट इकट्ठा करने की कोशिश करो। अगर वैसा होता हुआ दिखेगा तो उसको उसको ही अभिव्यक्त करने की कोशिश की है मैंने।
दंगों से जुड़ा एक और सवाल है, एक G I A group of intellectuals and academicians, इनकी एक रिपोर्ट आई थी जिसमें मोनिका अरोड़ा जी हैं, आप उन्हीं के साथ आज एक चर्चा में शामिल भी होने वाले हैं। उस रिपोर्ट में कहा गया है कि दिल्ली हिंसा किसी एक समुदाय को निशाना बनाकर नहीं की गई थी। ये उन्हीं की रिपोर्ट का जिक्र कर रही हूँ जिस पर आप आज चर्चा में शामिल भी होंगे। और उसके अलावा दिल्ली पुलिस की एक रिपोर्ट है जिसमें जो उन्होंने हाईकोर्ट में दायर की है, इसमें 40 मुसलमान और 13 हिंदू मारे गए। तो आपको क्यों ये नहीं लगता कि इसमें मुसलमान मारे गए और ये हिंदुओं के साथ अत्याचार नहीं हुआ, मुसलमानों के साथ भी उतना ही अत्याचार हुआ?
हिंसा में तो दोनों मरे हैं, मैं तो धर्म का नाम ही नहीं लेता कि कौन मरे कौन नहीं मरे। मेरे दिल्ली के लोग मरे, मेरे पड़ोसी, मेरे जानने वाले लोग मरे हैं, और हमने उसके बाद पिछले एक साल से लगातार रिलीफ के लिए काम किया है। मोनिका जी की अगर आपने रिपोर्ट पढ़ी है तो वो आशा करता हूँ पूरी ही पढ़ी होगी, तो उसमें यह भी लिखा है कि किस प्रकार से छः महीने पहले दंगों की तैयारी की गई, किन लोगों ने हथियार लिए। मैं तो तेईस फरवरी को मौजपुर गया, वो ताहिर हुसैन जी बाईस फरवरी को जाके अपनी रिवॉल्वर रिलीज़ करा के ले आए, छत पे बम रख लिए, पत्थर रख लिए, एसिड इकट्ठा कर लिया। तो क्या उनको सपना आया था कि मैं तेईस फरवरी को उधर बयान देने वाला हूँ?
उन पे तो कार्रवाई हो रही है ना, आप पे नहीं हो रही है, इसलिए सवाल आप पे हो रही है।
क्योंकि मेरी छत पे बम नहीं मिला सरोज जी, मेरी छत पे पत्थर नहीं मिले, मेरी छत पे भी एसिड एसिड बम और पत्थर मिलते तो मैं भी जेल में होता। ये भारत है, यहाँ पे कानून का राज चलता है।
हेट स्पीच भी, उसके खिलाफ भी कानून, अभिव्यक्ति की आज़ादी है आपको, लेकिन उसके अपवाद भी हैं।
मेरी तेईस फरवरी का मेरा बयान हेट स्पीच नहीं है, किसी भी नागरिक की संवेदना है, अपील है, दर्द है, जिनके मानव अधिकार ह्यूमन राइट छीन लिए गए हों, क्या वो पुलिस को जाके अल्टीमेटम भी नहीं देंगे?
आप किसी
हेट स्पीच, क्या मैंने किसी किसी संप्रदाय का नाम लिया, क्या मैंने किसी व्यक्ति का नाम लिया, क्या मैंने हिंसा करने की बात की, क्या मेरे हाथ में हथियार थे? कुछ भी नहीं था वहां पर, केवल मैंने कहा मेरी सड़क खाली होनी चाहिए।
नहीं तो हम किसी की भी नहीं सुनेंगे। आप इसे अल्टीमेटम मानते हैं, आप इसे हेट स्पीच नहीं मानते। लेकिन अभी आपने बात की कि बहुत सारे लोगों के लिए आपने रिलीफ इकट्ठा किया, अंकित शर्मा के लिए भी आपने क्राउड फंडिंग की, बहुत सारे रिलीफ इकट्ठा किया, रिंकू शर्मा के लिए भी आप करते हैं। कितने मुसलमान जो इसमें मारे गए उनके लिए आप लोगों ने किया?
देखिए, मैंने हम लोगों ने अंकित शर्मा जी या दिल्ली में जो भी हम लोगों की जानकारी में परिवार आए, दिलबर नेगी, वो बीस साल का बच्चा, उसके तो हाथ पैर काट के जिंदा जलाया गया। उनके परिवार के लिए कितने लोग जिनको चोट लगी, घायल हुए, उनके लिए, किसी की दुकान जली उनके लिए। उसके बाद राजस्थान में करौली के लिए रिंकू शर्मा जी जो आपने एग्जाम्पल दिया, उनके परिवार के लिए, इनके लिए हम लोगों ने मदद इकट्ठी की है।
मैं दिल्ली दंगों के स्पेसिफिक पूछ रही हूँ आप।
दिल्ली दंगों में हमने ये देखा कि उधर वक्फ बोर्ड, दिल्ली सरकार सब एक ही एक ही प्रकार से एक ही एक ही लोगों के लिए काम कर रहे हैं, क्योंकि तो कुछ लोग छूट गए थे, जो छूट गए थे उनके लिए हमने काम किया।
बाकी सबको मिला है मुआवजा, आप ये कहना चाह रहे हैं, और बाकी जो मुसलमान मारे गए उनके लिए आपको करने की कोई ज़रूरत नहीं थी?
सरकार ने नहीं किया है क्या? आप ये अगर आपको लगता है कि सरकार ने नहीं किया है तो मैं भी जाके करने की कोशिश करूंगा, पर मुझे लगा कि कुछ लोग छूट
कपिल मिश्रा की कोई जिम्मेदारी नहीं बनती, एक देश का नागरिक होने के नाते आपने अल्टीमेटम दिया, आपने उन बाकी लोगों के लिए क्राउड फंडिंग की, इसलिए तो आप पे इल्ज़ाम लगता है कि आप एक आप एक के लिए करते हैं।
नहीं, मेरी जिम्मेदारी नहीं बनती। मेरी जिम्मे हाँ एक के लिए करता हूँ।
आप इस बात को स्वीकार करने को तैयार।
हाँ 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 मैं इस बात को स्वीकार करता हूँ, जो छूट गया, जिसका कोई नहीं है, जिसको कोई पूछने नहीं आएगा, जिसके लिए कोई वक्फ बोर्ड नहीं बनाया गया, जिसके लिए इंटरनेशनल फंडिंग नहीं आती, जिसके लिए बड़े बड़े पत्रकार नहीं बोलते, उसके लिए मैं बोलता हूँ।
इसी से दूसरा आप कह रहे हैं कि जिसके लिए कोई नहीं बोलता, दिल्ली पुलिस बोल रही है कि रिंकू शर्मा के मामले में आपसी रंजिश है, व्यवसाय में कुछ प्रॉब्लम हुई, लेकिन आप कहते हैं कि नहीं वो तो हिंदू चंदा इकट्ठा करने निकला था, इस वजह से। क्यों आप पुलिस को क्यों नहीं मानते?
तो फिर अभी अभी आप भी दिल्ली दंगे से अलग गए हो तो जब मैं जाऊँगा तो रोकना मत।
आप पुलिस को क्यों नहीं मानते? आप पुलिस को क्यों नहीं मानते? फिर मैं सिर्फ इतना जो इतना कह रही हूँ कि पुलिस को क्यों नहीं
नहीं तो आप यही बात मैं ये कहता हूँ, जब मैं पुलिस को मानूंगा तो आप बोलोगे तो पुलिस मेरे साथ है, जब मैं पुलिस को नहीं मानूंगा तो बोलोगे क्यों नहीं मानती है, तो फिर मैं पुलिस को मानूं तो आप भी मान लो दिल्ली दंगे में पुलिस की सारी बात को।
नहीं, हम तो मान ही रहे, हम तो सिर्फ आपसे सवाल पूछ रहे हैं, हमने नहीं मानने वाली तो कोई बात ही नहीं की।
इसीलिए मैं ये पूछना चाहता हूँ, इसीलिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब दिल्ली पुलिस ने रिंकू शर्मा जी के लिए बयान दिया, वो घटना का पहला दिन था, तब तक तो रिंकू शर्मा जी की माता का भी स्टेटमेंट रिकॉर्ड नहीं हुआ था, उस जगह से कोई फॉरेंसिक सैंपल इकट्ठे नहीं किए गए थे, जांच हुई नहीं थी, शुरू ही नहीं हुई थी। मा, माता जी तो घटना में घटना स्थल पर थी ना, प्रत्यक्षदर्शी थी, भाई प्रत्यक्षदर्शी था, जो लोग वहां पर थे उनका बयान रिकॉर्ड करे बगैर, फॉरेंसिक सैंपल लिए बगैर, सभी लोगों को you can't conclude the investigation, that was a conclusive statement.
और बयान दे दिया दिल्ली पुलिस ने। But Kapil Mishra can, Kapil Mishra can conclude.
No no मैंने मैंने नहीं नहीं मैंने ये बोला, मैंने कंक्लूड नहीं किया सरोज जी, मैंने ये बोला कि दिल्ली पुलिस को परिवार का बयान लिए बगैर, पूरी जांच किए बगैर, जो कंक्लूजन है उसके ऊपर नहीं कूदना चाहिए, पहले जांच होनी चाहिए।
आप बोल रहे हैं कि
और मुझे लगता है कि वो सबको समझ भी आया, इसीलिए अभी वो जांच क्राइम ब्रांच कर रहा है।
एक दूसरे सवाल पे आते हैं, एक Toolkit के बारे में आपने बहुत सारे ट्वीट्स किए, आ, मुझे भी आपके ट्वीट्स मैं भी पढ़ती हूँ, लेकिन एक आपके ऊपर भी बहुत सारे एक Toolkit का बात चल की बात चल रही है। हिंदू ईकोसिस्टम नाम पे आपने एक बहुत बड़ा Toolkit बनाया है, न्यूज़ लॉन्ड्री ने इस पर पूरी एक रिपोर्ट की है। ये जानना चाहती हूँ, हिंदू ईकोसिस्टम, उसमें जो आप Toolkit पोस्ट करते हैं, क्या ज़रूरत है उसकी?
पहली बात तो हम कोई Toolkit पोस्ट ही नहीं करते, वो न्यूज़ लॉन्ड्री जानबूझ के Toolkit कहना चाहता है क्योंकि न्यूज़ लॉन्ड्री को दिशा रवि से अटेंशन डाइवर्ट करनी है, वो ध्यान हटाने की कोशिश कर रहे हैं। हम लोग साधारण मुद्दों पे कैंपेन करते हैं, लोगों को जोड़ते हैं, और मुद्दे भी कैसे हैं, पुराने भारत के मंदिर कैसे थे, हमारे पुराने राजा कैसे थे, हमारा देश का इतिहास क्या रहा है, उस तरह के 16 मुद्दे हैं। न्यूज़ लॉन्ड्री ने भी 16 के 16 मुद्दे उसमें लिखे हैं, वो 16 में
नहीं, आप टॉपिक की बात करते हैं, लेकिन कैंपेन तो आप भी चलाते हैं, Hindu holocaust, eleventh March, freedom fighters, उसके बाद आप इस पे ये चला रहे हैं, मैं उसी के उसमें से कोट करके बोल रही हूँ, church leaders slam violence of India's farmers rally. आप चुन चुन के ओवैसी साहब के खिलाफ आप बोल रहे हैं कि अयोध्या वाली मस्जिद में नमाज पढ़ना और उसके लिए दान देना दोनों हराम, उनके भाषणों को आप निकाल के उस पर पोस्ट कर रहे हैं।
नहीं, ये ये किसी ने ग्रुप में पोस्ट किया होगा जिसको हमने बाद में निकाल दिया था ग्रुप से।
Muslim giving donations for Ram Mandir, उस हिस्से को आप लेकर बता रहे हैं, तो इसलिए आप पे आरोप लगते हैं आप हिंदू मुसलमान करते
मैं आपको फिर बताता हूँ, अगर मैं हिंदू होलोकास्ट की बात करता हूँ तो ये हिंदू मुसलमान कैसे हो गया? जब मारा गया कोई कश्मीरी पंडित तो उसकी बात करना गुनाह है क्या? और किसी को आपने औरंगजेब ने जो कत्लेआम की है वो इतिहास के बारे में चर्चा करना गुनाह है क्या? हिंदू होलोकास्ट की बात करनी अपराध है क्या?
हैं। हिंदू इकोसिस्टम की क्यों जरूरत पड़ी, इंडियन इकोसिस्टम की क्यों नहीं जरूरत पड़ती है?
क्योंकि हमारा, क्योंकि उसकी बात कोई नहीं कर रहा ना, उसकी बात आप करने लग जाइए, हमें जरूरत नहीं पड़ेगी। समझनी होगी कि हिंदू इकोसिस्टम से पेट में दर्द होना ये बताता है कि इस इकोसिस्टम की कितनी ज़रूरत है। मुझे पता है लोगों के पेट में मरोड़े उठ रही हैं, केवल नाम में हिंदू लिखना ही प्रॉब्लम है, ये आपके सवालों से भी समझ में आ रहा है,
उसके अंदर जो पोस्ट किया जा रहा है उससे भी दिक्कत है लोगों को।
क्योंकि वो आवश्यक है।
आप
उसके बारे में आपने जितने टॉपिक बताए उसमें से गलत कौन सा टॉपिक है? रहेंगे क्या?
सिलेक्टिव होना एक धर्म के लिए, ये इससे दिक्कत है लोगों को।
नहीं नहीं, अपने धर्म के लिए सेलेक्टिव हो रहा हूँ, किसी पे अटैक करने तो नहीं जा रहा, किसी के लिए वायलेंस के लिए तो प्रवोक नहीं कर रहा हूँ, लेकिन क्यों नहीं अपने धर्म की बात करना हमारा गुनाह है क्या?
इसमें आपने बहुत सारे ऐसे, जिस दिन ग्रेटा थनबर्ग का ट्वीट आया था उसके बाद भी आपने ये बताया कि आज हमें क्या ट्रेंड कराना है, तांडव फिल्म के बाद आपने यहाँ पे कहा कि हमें कौन सा हैशटैग ट्रेंड कराना है, तो इसके बाद आप पे ये सवाल उठ रहे हैं।
तो इसमें समस्या क्या है?
इसमें समस्या ये उठ रही है कि सोशल मीडिया पर जो ट्रोल आर्मी चलाते हैं उसके सरगना आप हैं, इस तरह की बातें हो क्यों ना हो जब आप उसके, आप इसके पूरे
ट्रोल आर्मी नहीं है, ये कैंपेन है, ये मुद्दा है। अगर ग्रेटा
आप करें तो कैंपेन और ग्रेटा करें तो वो देश देश के खिलाफ।
ग्रेटा अपने देश का कर लेना, मैं ग्रेटा के देश का तो नहीं करने जा रहा।
दिशा रवि भारत की नहीं है।
अब क्यों नहीं है भारत की? बिल्कुल भारत की है। अगर भारत के कानूनों का उल्लंघन किया होगा तभी उनके ऊपर कार्रवाई होगी।
मैं तो सिर्फ इतना कहती हूँ कि अगर कपिल मिश्रा टूलकिट बनाते हैं तो दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर दिशा रवि बनाए तो दिक्कत क्यों है, मैं ये आपसे पूछना चाहती
अगर कपिल मिश्रा की अगर कपिल मिश्रा की टूल किट से लोग लाल किले में जाके तिरंगा झंडा फेंक देते हैं तो कपिल मिश्रा भी जेल में होना चाहिए। अगर कपिल मिश्रा की टूल किट में यह लिखा होता है कि जहां जहां भारत की एम्बेसी है वहां वहां भारत को गाली दो, तो कपिल मिश्रा को भी जेल में होना चाहिए। अगर कपिल मिश्रा की टूल किट के कारण यह बताया जाता है कि चाय और योग और भारत की पहचान को नष्ट करने का अभियान चलाया जाए तो कपिल मिश्रा पर भी कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन ऐसा है नहीं, आप ज़बरदस्ती दो बेमेल चीज़ों को तोलने की कोशिश कर रहे हैं।
हूँ। दोनों अलग अलग है। कपिल मिश्रा टूल किट्स नहीं बनाते हैं और सोशल मीडिया पे ट्रोल नहीं कर,
फिर मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि मैं अपने देश के खिलाफ काम नहीं कर रहा हूँ, ना अपने धर्म के खिलाफ काम कर रहा हूँ।
और वो अपने देश के खिलाफ काम कर रहे हैं।
दिख रहा है होता हुआ
आपसे ये जानना चाहूँगी, आपने तो एमनेस्टी इंटरनेशनल के लिए भी काम किया, ह्यूमन राइट्स के लिए काम करने वाली वो संस्था है, वो वाला कपिल मिश्रा, वो वाले कपिल मिश्रा और आज जो बीजेपी में नेता बनकर आए हैं कपिल मिश्रा, दोनों में आपको फर्क नजर आता है?
नहीं, बल्कि मैं तो आज मानवाधिकार के लिए सबसे ज़्यादा काम कर रहा हूँ। तो चश्मा उतारने की ज़रूरत है जो लोगों को दिखाई नहीं दे रहा। अगर तो पुरा एक गरीब पुजारी जिसको जिंदा जला दिया गया, उसके घर पे पहुंच के उसका घर के लिए मैं मदद कर रहा हूँ, वो मानवाधिकार नहीं होता क्या? क्या रिंकू होगा तो मानवाधिकार नहीं है, रेहान होगा तो मानवाधिकार बन जाएगा? तो मैं मैं ये पूछना चाह, क्योंकि रेहान के लिए तो हमारी सरकारें भागती है ना, वो अखलाक के घर तक गए ना, एक करोड़ रुपए का अनाउंसमेंट देने के लिए लोग भाग रहे हैं।
यही सवाल तो आपसे है कि रेहान के लिए आप क्यों नहीं इकट्ठा करते, यही सवाल।